नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्टडी फॉर UPSC PCS में स्वागत है। इसके चैप्टर आठ तक हम लोगों ने पढ़ लिया था, जिसमें वैदिक पीरियड तक मैंने आपको डिटेल में पढ़ा दिया था। आज से चैप्टर नाइन से शुरू कर रहे हैं हम लोग, जिसमें उत्तर वैदिक काल। आपको मैंने पिछले चैप्टर में ये भी समझाया था कि हड़प्पा में, वैदिक में और उत्तर वैदिक में क्या डिफरेंस है। अगर आज आपको फिर से मैं एक बार रिवाइज करवा देता हूँ तो हड़प्पा पीरियड में ना तो आपको लोहा दिखता है, ना तो आपको घोड़ा दिखता है। जबकि आपको वैदिक पीरियड में घोड़ा तो दिखता है, लेकिन लोहा नहीं दिखता है यहाँ पर भी। लेकिन उत्तर वैदिक काल में आएँगे तो आपको घोड़ा भी दिखेगा और लोहा भी यहाँ पर प्रचुर मात्रा में दिखेगा। इसके साथ साथ यहाँ पर और भी बहुत सारी चीज़ें बदल जाती हैं, जैसे हड़प्पा में तो कृषि थी, कृषि वहाँ पर उन्नत कंडीशन में विद्यमान थी, लेकिन उत्तर वैदिक काल के जो लोग थे मुख्य रूप से पशुचारण, पशुपालन पर आधारित थे, पशुओं को पालते थे। कृषि उनके लिए गौण चीज़ थी, क्यों? क्योंकि कृषि को करने के लिए लोहे की आवश्यकता पड़ती है और उसके बाद से आपको उत्तर वैदिक काल में लोहे का प्रचलन दिखता है और यहाँ से लौह आधारित जो सभ्यता का डेवलपमेंट होता है वो बहुत ही तेज़ी गति से होता है। लोहा से खेत जोतना, गहराई तक जोतना बहुत आसान होता है। जंगलों को काट कर नगरों को बसाना बहुत आसान होता है। जंगलों को काट कर रास्ता बनाना आसान होता है। इसलिए उत्तर वैदिक काल के बाद आपको बहुत ही तेज़ी से डेवलपमेंट दिखेगा। इतने बड़े बड़े साम्राज्य बनते हैं जिनका कोई सामी नहीं था, उत्तर से दक्षिण तक फैल जाते हैं वो। तो इन्हीं सब चीज़ों को आज हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। थोड़ा सा वीडियो शेयर कर दिया कीजिए जहाँ भी संभव होता है। वीडियो काफ़ी अच्छा बनाने की मैं तो कोशिश करता ही हूँ, फिर भी कोई खामी रहती है तो आप मुझे बता सकते हैं कि कुछ सुधार करना होता है। शेड्यूल वीडियो का इसलिए नहीं हो पाता है क्योंकि बहुत सारे लोग देखते नहीं हैं और इस हिसाब से एक दिन करके मैं अल्टरनेट में कर देता हूँ। लेकिन आज अगर ज़्यादा बड़ा चैप्टर होगा तो इसको दो हिस्सों में कर लेंगे, लेकिन पढ़ेंगे इसको ज़रूर। ओके, चलिए देखते हैं क्या है उत्तर वैदिक काल। सबसे पहले कालक्रम के हिसाब से क्या है, तो 1500 से 1000 तक किसको माना जाता है, तो ये माना जाता है आपका वैदिक पीरियड को। और 1000 से 600 तक किसको माना जाता है, उत्तर वैदिक पीरियड को। कुछ बच्चे ने पूछा था कि ईसा पूर्व में हम उल्टा गिनती क्यों करते हैं, तो आप 2023 में यहाँ पर बैठे हुए हैं, यहाँ से पीछे की तरफ आप जाएंगे तो एक ईस्वी आ जाएगा, एक ईस्वी से पीछे जाएंगे तो एक ईस्वी से पहले का 100 ईस्वी पूर्व में चले गए, यानी कि एक ईस्वी पूर्व से भी तो पृथ्वी पर लोग थे। जब एक ईस्वी शुरू होता है उसको माना जाता है कि यहीं पर ईसा मसीह का जन्म हुआ था, तो बिफोर क्राइस्ट इसको कहा जाता है, मतलब क्राइस्ट के पृथ्वी पर आने से पहले का समय, इसीलिए इसके इंग्लिश में बीसी लिख दिया था, बिफोर क्राइस्ट लिखा जाता है। अब सौ एक ईस्वी से आप पीछे गए सौ साल पहले तो सौ ईसा पूर्व हो गया। अब यहाँ से भी आप दो सौ साल ईसा पूर्व चले गए तो दो सौ ईसा पूर्व हो गया।
तो यहाँ से अगर 200 ईसा पूर्व से आपको 2023 तक आना, तब क्या बोलोगे? 200 ईसा पूर्व से हम एक ईस्वी पर आए, एक ईस्वी से 2023 तक आए। ये सबसे बेसिक चीज़ था, मैंने एक बार समझा दिया है, अगर आपको समझ में आ गया होगा बेहद आसान होता है। अगर आपको गणित में माइनस से जीरो, जीरो से प्लस पर जाते हैं वो पता होगा तो आपको पता होगा। उत्तर वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल का इतिहास मुख्य रूप से उन वैदिक ग्रंथों पर आधारित है जिनकी रचना ऋग्वैदिक काल के बाद हुई है। ऋग्वेद पर आधारित जो काल है उसको वैदिक काल कहा जाता है और वैदिक ग्रंथ के आधार पर रचा गया था ऋग्वैदिक काल। अब ऋग्वैदिक काल के बाद जो ग्रंथ रचे गए उसके आधार पर जो इतिहास देखा जाता है या कालक्रम देखते हैं हम या जो सभ्यता देखते हैं उसको उत्तर वैदिक काल कहा जाता है। वैदिक सूक्तों या मंत्रों के संग्रह को संहिता कहा जाता है। वैदिक सूक्त या मंत्र के संग्रह को संहिता कहा जाता है। ऋग्वेद सबसे पुराना वैदिक ग्रंथ है। इसी के आधार पर हमने आरंभिक वैदिक युग का वर्णन किया, जिसमें आप पढ़ रहा था कि पिछले चैप्टर मैंने आपको डिटेल पढ़ाया है। अगर नहीं देखा है तो जाकर देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट लगेगा आपको। गाने के लिए ऋग्वैदिक सूक्तों को चुनकर चुनकर धुन में बांधा गया और इसे पुनर्विन्यस्त संकलन का नाम सामवेद संहिता पड़ा। मैं आपको बताता हूँ कि ऋग्वेद में जो चीज़ लिखा हुआ है वही सामवेद में ही है, बस वहाँ पर गद्य के फॉर्मेट में था, यहाँ पर पद्य के फॉर्मेट में लिखा हुआ था। बस दोनों में यही अंतर था कि ऋग्वेद जो है वो गाने योग्य नहीं था, जबकि सामवेद जो है ये दुनिया का सबसे प्राचीन संगीत का ग्रंथ भी माना जाता है और इसको गाने योग्य बनाया गया, उच्चारण इसकी गाने के योग्य बनाया गया, एक लय के हिसाब से इसको बद्ध किया गया। ऋग्वेद की ही मुख्य चीज़ें लिखी हुई कहाँ पर, तो सामवेद में। आज पता चला होगा बहुत सारे लोगों को। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऋग्वेद, ऋग्वेदोत्तर काल में सामवेद के अतिरिक्त दो और संकलन तैयार किए गए, यजुर्वेद और अथर्ववेद। अथर्ववेद जो है ये सबसे पुराना, सबसे नया वेद है, यानी कि सबसे बाद में किसकी रचना हुई है, तो अथर्ववेद की रचना हुई है। सबसे नया का तात्पर्य ऐसा कतई नहीं है कि मोदी जी के काल में इसकी रचना हुई है, इसकी रचना भी बहुत पहले हुई थी, ईसा पूर्व के शताब्दियों में ही हो गई थी। यजुर्वेद में केवल ऋचाएँ ही नहीं, उन्हें गाते समय किए जाने वाला अनुष्ठान भी दिया गया है। ऋग्वेद में और यजुर्वेद में क्या दिया गया है कि उनको ऋचाओं को सिर्फ बोलना नहीं चाहिए, बल्कि यजुर्वेद में ये भी बताया गया कि उनके समय कौन-कौन से अनुष्ठान होने चाहिए। एक इंटरेस्टिंग चीज़ मैं आपको बताता हूँ। यजुर्वेद से कई सारे जो विद्वान हैं कि गणित का जन्म मानते हैं। गणित का जन्म कैसे भाई? तो यजुर्वेद में ध्यानपूर्वक सुनिएगा, वेद को यजुर्वेद में यज्ञ करने की विधि को बहुत ही डिटेल बताया गया है। अब सुनिएगा जिन जिन ने लोगों ने यज्ञ देखा है। यज्ञ करने के लिए एक वेदिका का निर्माण होता है। उस वेदिका के लंबाई चौड़ाई का अनुपात रेशियो तक फिक्स होता है कि किस अनुपात में उसकी लंबाई होगी, किस अनुपात में उसकी चौड़ाई होगी, यानी कि यहाँ पर गणित आ गया। इसके अलावा वेद यज्ञ करते समय बहुत सारे आकृतियाँ ज्यामिति के हिसाब से बनाई जाती हैं। कितने दूरी पर बैठेंगे पंडित, कितने मंत्र उच्चारण के साथ कितनी आहुतियाँ दी जाएंगी। चूँकि जीरो का जन्म नहीं हुआ था इसलिए आहुतियों का क्रम 108 होता था।
111 होता है, 121 होता है, 110 आपने नहीं सुना होगा क्योंकि जीरो का जन्म गुप्त पीरियड में हुआ था, जबकि वैदिक रीति रिवाजों का जन्म उससे पहले हो गया था। ये आज कितने लोगों को पता चला है तो मुझे बताइएगा। इसके अलावा जब हम इसको करते हैं तो इसमें अलग-अलग सर्किल बनाए जाते हैं, आकृतियाँ बनाई जाती हैं, अलग-अलग आकार के जो आहुतियाँ होती है वो भी तैयार की जाती हैं। तो ये सबसे क्या है, सब में गणित है, तो गणित का जन्म जो है वो यहीं से माना जाता है, सबसे प्राचीन भारत की अगर हम लोग बात करें तो। चलिए आगे बढ़ते हैं, इतना इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ा रहा हूँ आपको। यजुर्वेद केवल ऋचाएँ ही नहीं, उन्हें गाते समय ये सब तो चीज़ है ही। इन अनुष्ठानों में उस सामाजिक और राजनीतिक परिस्थिति का परिचय मिलता है जिसमें इन अनुष्ठानों का उद्भव हुआ। अथर्ववेद में विपत्तियों और व्याधियों के निवारण के लिए तंत्र मंत्र संग्रहित है। कहाँ पर? तो अथर्ववेद में विपत्ति और व्याघ्र जो निवारण होते हैं व्याधि, उनके लिए भी मंत्र है यहाँ पर। इसमें अन्य तथ्यों से आर्य इसमें आए तथ्यों से आर्योत्तर लोगों के विश्वास और रूढ़ियों का भी पता चलता है। आर्यों के बाद के जो लोग थे उनके विश्वास और रूढ़ियों का भी पता चलता है। इसी से वैदिक संहिता के बाद यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ, कई ग्रंथ लिखे गए जिनको ब्राह्मण कहा जाता है। ब्राह्मण का तात्पर्य क्या होता है? जाति नहीं पूछ रहा हूँ, ब्राह्मण शब्द का मतलब पूछ रहा हूँ। इसका तात्पर्य होता है ब्रह्म को जानने वाला। क्या बोला मैंने? ब्रह्म को जानने वाला ब्राह्मण होता है और वही ब्राह्मण कहलाता है। ब्राह्मण कोई भी हो सकता था उस समय में, कोई भी हो सकता का तात्पर्य है जिसने भी ब्रह्म को जान लिया। ब्रह्म का जानने का मतलब है जिसने भी ज्ञान प्राप्ति की, जिसने खुद को जान लिया, वही ब्राह्मण कहलाता था। तो इसको ध्यान रखिएगा। ब्राह्मण ग्रंथ का क्या मतलब होता है? कई सारे ग्रंथ लिखे जिन्हें ब्राह्मण, देखिए दरअसल वेद को पढ़ना और उसको समझना, उसके क्रियाकलाप को करना काफ़ी मुश्किल होता है, कठिन होता है। तो वो सब तक पहुँचे, आसानी से सबके समझ में भी आ जाए, उसके क्रियाकलाप भी सब लोग समझ ले। इसे ब्राह्मण ग्रंथ, छोटे छोटे ब्राह्मण ग्रंथ लिखे गए। इनमें वैदिक अनुष्ठान की विधियां संग्रहित हैं और उन अनुष्ठानों की सामाजिक व धार्मिक व्याख्या भी की गई है। वैदिक अनुष्ठानों की सामाजिक, सोशल और रिलीजियस व्याख्या भी की गई है किनमें? तो ब्राह्मण ग्रंथों में। ब्राह्मण ग्रंथ बहुत सारे हैं, इतने हैं कि आप गिन नहीं सकते हैं। ये सभी उत्तर वैदिक ग्रंथ में लगभग एक हज़ार से पाँच सौ ईसा पूर्व में उत्तरी गंगा के मैदान में रचे गए। मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि ये छोटा सा भारत है, इसके इस इलाके में वैदिक लोगों का जन्म हुआ है। उसके और वहाँ से कहाँ फैला तो ऐसे पश्चिम पूरब की तरफ में और दक्षिण की तरफ में पूरा फैलता गया। उत्खनन अनुसंधान फलस्वरूप इसी काल के इसी क्षेत्र से, इसी क्षेत्र के लगभग में बहुत सारा चीज़, ये देखिए उनका कटोरा लोटा ये सब मिला है। चित्रित धूसर मेढवान, प्रिंटेड ग्रेवेयर, ये शब्द बार बार मैं यूज करूंगा, प्रिंटेड ग्रेवेयर, इसका तात्पर्य होता है कि चित्रित धूसर मेधवान, ये वैदिक और उत्तर वैदिक लोगों की पहचान थी। 700 स्थल प्रकाश में है जहां सबसे पहले बस्तियां कायम हुई थी। इन्हें चित्रित धूसर मेदवान पीजीडब्ल्यू प्रिंटेड ग्रेवेयर कहा जाता है। स्थल कहते हैं क्योंकि यहाँ के निवासी मिट्टी के चित्रित भूरे रंग के कटोरे और थालियों का प्रयोग करते थे। वे लोहे के हथियार का भी प्रयोग करते थे। बस यही सबसे बड़ा अंतर है वैदिक और उत्तर वैदिक में।
कहाँ गया लोहा का हथियार भाई? ये तो रहा। उत्तर वैदिक उत्तर वैदिक वैदिक ग्रंथ और चित्र धूसर मेधवान लौह अवस्था के पुरातत्व, इन दोनों के संयुक्त साक्ष्य में आभास मिलता है कि ईसा पूर्व प्रथम सहस्राब्दी के पूर्वार्ध में पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान के संलग्न क्षेत्रों में बसने वाले लोगों का जीवन कैसा था, ये सब कुछ हमें उस प्रमाण से प्राप्त होता है। अंतर पता चल रहा होगा, हिस्ट्री क्रम में पढ़ेंगे तो मज़ा आएगा आपको। उक्त ग्रंथों से प्रकट होता है कि पंजाब से आर्यजन गंगा यमुना दुआब के अंतर्गत संपूर्ण पश्चिम उत्तर प्रदेश में फैल गए। दो कबीले मुख्यतः भरत और पुरु के बारे में बताया था। इन दोनों ने पहले लड़ाई की, फिर दोनों मिल गए और दोनों ने किसकी रचना की? कुरु की रचना की थी। कुरु से कौन सा जुड़ता है? तो महाभारत जुड़ता है, जिसमें कुरु वंश के लड़ाई झगड़ों की कहानी लिखी हुई है। और दोनों कुरु नाम से विदित हुए। आरंभ में ये लोग दुआब के ठीक छोर पर सरस्वती और दृषद्वती नदी के प्रवेश से बसे थे, यानी कि पश्चिम उत्तर प्रदेश से भी पश्चिम, राजस्थान का पूर्वी का इलाका, उत्तर प्रदेश के पश्चिम का इलाका, हरियाणा का इलाका, ये जो इलाका है इसी में सबसे पहले ये लोग बसे थे। शीघ्र ही कुरुओं ने दिल्ली क्षेत्र और दुआब के ऊपरी भागों पर अधिकार कर लिया, जो कुरुक्षेत्र के नाम से प्रसिद्ध हुआ। और इसीलिए दिल्ली में आपको क्या दिखता है? तो दिल्ली में ही आपको दिखता है क्या, महाभारत काल का जो पुराना किला है दिल्ली में, वहाँ पर बहुत सारे साक्ष्य पाए गए हैं। और आपको जो आप हस्तिनापुर देखना चाहते हैं वो कहाँ पर है? तो वर्तमान के मेरठ के समीप में है, दिल्ली एनसीआर के इलाके में ही पड़ता है। और जो आप देखना चाहते हैं कि इंद्रप्रस्थ का इलाका वो कहाँ पर है? तो यमुना का बगल का इलाका है, जो बहुत ही ज़्यादा आज भी कटीला इलाका है, वन का इलाका है। महाभारत में उसको इसी प्रकार से चिन्हित किया गया कि खूब सारे सांप वहाँ पर रहते थे और वनवासी लोग रहते थे। धीरे धीरे वे पंचाल से भी मिल गए, जो दुआब के मध्य भाग पर काबिज थे। इस प्रकार कुरु पंचाल की सत्ता दिल्ली क्षेत्र पर दौर दुआब के ऊपर भाग और मध्य भागों पर फैल गई। तब उन्होंने हस्तिनापुर को अपनी राजधानी बनाया, जो मेरठ जिले में पड़ता है। हस्तिनापुर कहाँ पर है वर्तमान में? तो मेरठ जिले में है। मेरठ के पास खुदाई स्थल भी है हस्तिनापुर का। बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप, हस्तिनापुर का कोई ऐसी कहानी नहीं है, यह माइथोलॉजी नहीं है रामायण महाभारत। रामायण भारत हमारा, महाभारत हमारा इतिहास है, इस चीज़ को स्वीकार करना चाहिए, आज न कल तो स्वीकार करना ही पड़ेगा। ओके, कुरुकुल का इतिहास भरत युद्ध, भारत युद्ध को लेकर महसूर मशहूर हुआ, जिसको महाभारत कहा जाता है। महा महाकाव्य भी है। यह माना जाता है कि भारत युद्ध यानी कि महाभारत युद्ध 950 ईसा पूर्व, अब आज से गणना कर लो, के आसपास कौरव और पांडवों के बीच में हुआ था। हालांकि ये दोनों जो कौरव पांडव हैं, ये दोनों कुरुकुल के ही थे। इस युद्ध के फलस्वरूप वस्तुतः सारे कुरुवंशियों का नाश हो गया और कुरुवंश का विनाश हो जाता है। उसके बाद से जन्मेजय वगैरह की कहानी आप सुनते हैं और अभिमन्यु के पुत्र की कहानी सुनते हैं। हस्तिनापुर में मिली सामग्रियों से, जिनकी तिथि 900 ईसा पूर्व से 500 ईसा पूर्व की अवधि आंकी जाती है, वहाँ के बस्तियों और नगर जीवन के धुंधले आरंभ का पता चलता है। किंतु महाभारत में हस्तिनापुर का जो वर्णन है उससे इसका कोई मेल नहीं है, क्योंकि इस महाकाव्य की रचना बहुत बाद में ईसा के चौथी सदी के आसपास में हुई है। देखिए, महाभारत की कहानी तो पहले से ही चली आ रही थी, लेकिन भारत में चूंकि कंठस्थ कहानी की थोड़ी सी प्रणाली रही है कि एक याद करके दूसरे को सुनाता था, तो इसके कारण से इसकी रचना बहुत बाद में हुई। तो जब रचना किया गया इसका, तब इसमें जो भव्यता दिखता है महाभारत में, आपको रथ बहुत सारे दिखते हैं, बड़े बड़े महल दिखते हैं, तो ये सब रचनाकार के इमेजिनेशन है। युद्ध तो ज़रूर हुआ था, लेकिन वो युद्ध हुआ किस प्रकार से था और कितनी भव्यता थी, किन किन सामग्रियों से हुआ था और किस इशू को लिए हुआ था, ये भी क्लियर है। लेकिन जो भव्यता महाभारत में दिखती है वो नहीं था उसमें, उसका कोई हमें अभी तक प्रमाण नहीं मिला है। जगह मिले हैं, प्रमाण भी मिला है, लेकिन वो भव्यता का प्रमाण हमें नहीं मिला है। जबकि भौतिक जीवन में काफ़ी उन्नति हो चुकी थी। उत्तर वैदिक काल में लोग पकाई हुई इट्टी का प्रयोग शायद ही जानते थे। हस्तिनापुर की खुदाई में जो कच्ची संरचनाएं मिली हैं वे ना तो भव्य कहीं जा सकती है, न ही टिकाऊ ही। प्राचीन कथाओं के अनुसार हम जानते हैं कि हस्तिनापुर बाढ़ में बह गया और कुरुवंश में जो जीवित रहे वो इलाहाबाद के पास कौशाम्बी में जाकर बस गए थे। आपको पता होगा कि हस्तिनापुर भी क्या हो जाती है, तो बाढ़ में डूब जाती है, और ये प्राचीन कहानी है। और कुरुवंश में जो लोग बच गए वो कहाँ पर चले गए, तो वर्तमान के इलाहाबाद कौशाम्बी की तरफ, पूर्व की तरफ में चले गए थे। अगला क्या है कि आज के बरेली, बदायूं, फर्रुखाबाद जिलों में फैला पंचाल राज्य। कौन सा? तो पंचाल। यहीं की कौन थी? पांचाली। पांडवों का ससुराल था ये पांचाल। उत्तर वैदिक साहित्य में वर्णित अपने दार्शनिक राजाओं और तत्वज्ञानी ब्राह्मणों को लेकर विख्यात था दार्शनिक राजा। तो जैसे मिथिलांचल के क्षेत्र में जाएंगे तो पूरे पुराण में, अपने पूरे महाभारत, अपने भारत के बड़े पुराणों में सबसे ज़्यादा दार्शनिक राजा जिनके नाम लिए और बहुत प्रतिष्ठा के साथ, तो वो दार्शनिक राजा कौन है? तो राजा जनक। ये मिथिलांचल क्षेत्र के दार्शनिक राजा थे। उसी प्रकार से पंचाल का जो क्षेत्र था वहाँ के कौन राजा हैं? तो वहाँ के हैं आपके अलग अलग राजा थे पंचाल के क्षेत्र में जो दार्शनिक तत्व थे। दार्शनिक का मतलब होता है दर्शन, ज्ञान, विज्ञान को प्रोन्नति देने वाला राजा। उत्तर वैदिक काल का अंत होते होते 600 ईसा पूर्व के आसपास वैदिक लोग दोआब से पूरब और उत्तर प्रदेश के कोसल और उत्तरी विदेह, बिहार के विदेह में फैले। ये उत्तरी बिहार के विदेह, दक्षिणी बिहार में नहीं फैले। दक्षिणी बिहार को वो लोग व्रात्य प्रदेश कहते थे कि वर्जित प्रदेश, इस प्रदेश में जाना नहीं चाहिए, यहाँ अच्छे लोग नहीं रहते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पर मूल रूप से माना जाता है दक्षिणी बिहार में कि आदिवासी तत्व की बहुलता थी, वो लोग यज्ञ कर्मकांड को नहीं मानते थे, इसलिए दक्षिणी बिहार को कहा गया व्रात्य प्रदेश, कि दक्षिण का बिहार का जो इलाका जी व्रात्य प्रदेश था। आज से उसको डर डर ज़्यादा बुरा नहीं मानना है, ये उस समय की बात हो रही है। ओके, यद्यपि कोसल राम की कथा से जुड़ा है, फिर भी वैदिक साहित्य में राम कथा का कोई उल्लेख नहीं मिलता है। वैदिक साहित्य में कहीं पर भी भगवान श्री रामचंद्र जी का उल्लेख नहीं मिलता है हमें। इन वैदिक लोगों का पूर्वी उत्तर प्रदेश और उत्तरी बिहार में ऐसे लोगों से संपर्क हुआ जो तांबे के औजार और काले व लाल मृदभांडों का प्रयोग करते थे। क्या लिखा है कि वैदिक लोग थे, इनका बिहार और उत्तर प्रदेश में ऐसे लोगों से संपर्क हुआ जो पूर्व में तांबा वगैरह का उपयोग करते थे, आगे देखिए क्या है। और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में इनका सामना संभवतः उन लोगों से हुआ जो तांबे के औजार, गेरुओं, लाल रंग के मृदभांड का प्रयोग करते थे। उन्हें संभवतः ऐसे लोगों की भी बस्तियां मिली जहां तहां जो काले व लाल मृदभांड का प्रयोग करते थे। कहा जाता है कुछ स्थानों पर इनका मुकाबला उत्तर हड़प्पाई संस्कृति को मानने वाले लोगों के साथ हुआ। जो वैदिक संस्कृति के लोग थे इनका मुकाबला किन के साथ हुआ? तो जो उत्तर हड़प्पाई लोग थे, जो हड़प्पा नगर के पतन के पश्चात जो अलग-अलग इलाकों में जाकर बस गए थे, तो जब ये वैदिक लोग भारत में आए या भारत में थे तो इनका सामना किन से हुआ? तो उत्तर हड़प्पा के लोग, हड़प्पा के बाद के लोगों से इनका भयंकर सामना हुआ था। परंतु लगता है कि ये लोग मिश्रित संस्कृति वाले थे, जिस संस्कृति को शुद्ध हड़प्पाई नहीं कह सकते हैं, और ये मिश्रित थे। उत्तर हड़प्प, उत्तर वैदिक के लोगों के देखिए क्या है, शत्रु चाहे जो भी रहे हों, उनका किसी भी बड़े संलग्न क्षेत्र पर जमाव नहीं था। उत्तरी गंगा मैदान में उनकी संख्या भी बहुत अधिक नहीं थी। यानी कि जो वैदिक लोग भारत में थे या उत्तर वैदिक, उनका कोई बड़ा शत्रु ऐसा नहीं था कि उनको कोई मिटा देना चाहता था। वो आराम से यहाँ पर रहते थे अपना, और कहीं-कहीं पर दूसरे जो लोग थे जो भारत में पहले से ही रह रहे थे, चाहे वो बिहार के लोग हों, चाहे वो उत्तर प्रदेश के लोग हों, चाहे वो उत्तर हड़प्पाई सभ्यता के लोग हों, उनसे इनका सामना ज़रूर हुआ। लेकिन कहीं पर भीषण लड़ाई नहीं लड़नी पड़ी इनको, क्योंकि स्वीकार्यता थी लोगों में, अलग-अलग संस्कृतियों के लोग रहते थे। विस्तार के दूसरे दौर में वैदिक लोग इसलिए सफल हुए कि उनके पास लोहे के हथियार थे और अश्वचालित रथ थे, और इसके द्वारा वो किसी भी इलाके को मिटा सकते थे, जीत सकते थे। प्रिंटेड ग्रे वेयर की बात हो रही है यहाँ पर, इसको जरूर ध्यान में रखिएगा। लौह अवस्था संस्कृति उत्तर वैदिक अर्थव्यवस्था। अब लोहा के आने से क्या होगा? लोहा के आने से कृषि अच्छी होगी। कृषि अच्छी होने से क्या होगा? व्यापार अच्छा होगा। व्यापार अच्छा होने से क्या होता है? शहर बसाने आसान होते हैं। शहर बसने से क्या होगा? बड़े बड़े साम्राज्यों का उदय होगा। साम्राज्यों के उदय से क्या होगा? बहुत सारे राज्यों की लालसा बढ़ेगी। राज्यों की लालसा बढ़ने से क्या होगा? युद्ध भी होगा। युद्ध होगा तो बहुत सारे संसाधनों की क्षति होगी। राजा होंगे तो यज्ञ होगा, बहुत बड़े बड़े कर्मकांड होंगे, कुछ लोग इससे पीड़ित भी होंगे और वो नए नए धर्मों की स्थापना करेंगे, नए नए दर्शन को प्रसारित करेंगे। धर्म में कुछ न कुछ खराबी आएगी और धर्म सुधार आंदोलन शुरू होगा। बुद्ध और जैन का, महावीर जैन का जन्म भी होगा। तो सब कुछ अर्थव्यवस्था ही होता है, पैसा से ही सब कुछ चलता है। लगभग एक हज़ार ईसा पूर्व में लोहा कर्नाटक के धारावार जिले में मिलता है। धारावार ये याद करने योग्य चीज़ है, इसको जरूर ध्यान में रखिएगा। कहाँ पर? तो धारावार जिला कर्नाटक। यह स्पष्ट नहीं कि यहाँ यह कैसे फैला। अब इनको यही नहीं मिल रहा है कि पूरे भारत में नहीं मिला, ये धारावार में कैसे मिल गया? तो मिल गया होगा भाई। कर्नाटक में लोहा के खान आज भी हैं, बाबा बुदान की पहाड़ी के क्षेत्र में है भाई, कर्नाटक में लोहा के पटा खान है। हो सकता है किसी ने बना लिया हो लोहे का हथियार या लोहे का कुछ भी, और वो आपको नहीं मिला हो। आपको जो चीज़ मिला है वही इतिहास थोड़ी ना है। इतिहास के तो हम एक परसेंट भी नहीं जानते हैं।
पर उससे उसी समय से पाकिस्तान के गंधार क्षेत्र में लोहे का प्रयोग होने लगा था। मृतकों के साथ कब्रों में गाड़े गए लोहे का औजार भारी मात्रा में खुदाई से निकले हैं। कहाँ से? तो जो लोग मर जाते थे तो उनके मरने के साथ साथ उनके कब्र में उनके डेली यूज की सामग्री भी डाल दी जाती थी, तो उनके हथियार भी डाल दिए थे। माना जाता था कि ये अब दूसरी दुनिया की यात्रा कर रहा, फिर से जन्म लेगा या इसके मृत्यु के बाद का जो जीवन होगा उसमें इसको मदद करेगा, ये सारा कुछ इसको दे दो। ऐसे औजार बलूचिस्तान में मिले हैं। लगभग इसी काल में पंजाब, पूरी पंजाब यानी कि पूरी पंजाब बोले तो अपना देश का वाला, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, राजस्थान और मध्य प्रदेश से लोहे का प्रयोग पाया गया है। खुदाई से ज्ञात होता है कि तीर के नोक, बर्छे के फाल आदि लौह अस्त्र का प्रयोग लगभग में 800 ईसा पूर्व से पश्चिम उत्तर प्रदेश आमतौर पर होने लगा था। 800 ईसा पूर्व के आसपास से पश्चिम का जो वेस्टर्न यूपी है, इसमें आपको लोहे वगैरह के हथियार का उपयोग दिखते हैं। लोहे के इन हथियारों से वैदिक लोगों ने ऊपरी द्वार में सामने आए अपने बचे खुचे शत्रुओं को परास्त कर दिया होगा। मतलब कि इस हथियार से बस यही बोल रहे हैं कि जो भी उनके सामने आए उन सबको परास्त कर दिया इन्होंने। ऊपरी गंगा के मैदान के जंगलों को साफ करने में लोहे की कुल्हाड़ी से काम किया होगा। हालाँकि वर्षा केवल 35 सेंटीमीटर से पैंसठ सेंटीमीटर तक होने के कारण से ये जंगल ज़्यादा घने नहीं रहे होंगे। वैदिक काल के अंतिम दौर में लोहे का ज्ञान पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार के मैदान तक फैल जाएगा। देखिए अब ध्यानपूर्वक इस मैप को, क्या है ये मैप? सबसे पहले यहाँ पर बसे वो सप्त सैंधव प्रदेश, सात नदियों का प्रदेश। अब यहाँ से धीरे धीरे इधर बढ़ेंगे, इधर बढ़ेंगे, इस इलाके तक आएँगे, पूरा बसेंगे। और यहाँ आपको अंग जनपद दिखेगा जो पश्चिम बंगाल के बॉर्डर के पास है। और उसके बाद से आपको बांग्लादेश जो वर्तमान का है उसके इलाकों में भी कुछ जनपद बनते दिखाई देंगे और धीरे धीरे ये बढ़ते चले जाएँगे आगे की तरफ। ओके, और नीचे कौन सी संस्कृति है? तो इस इलाके में द्रविड़ संस्कृति फलती फूलती है। फिर विंध्य पर्वत को पार करेंगे, जैसे ऋषि अगस्त का नाम आता है जिन्होंने दक्षिण भारत के इलाकों में जो वैदिक धर्म है उसको फैलाया था। फिर चंद्रगुप्त मौर्य के समय में चाणक्य का भी नाम आता है, उसने भी फैलाया था। फिर सातवाहनों के समय में भी फैलाया गया और बाद में नीचे नीचे तक पूरा फैल गया। प्रदेश और विदेह में भी फैल गया। विदेह का मतलब जब भी मैं बोलूँ तो वर्तमान का उत्तरी बिहार पूरा लीजिएगा, उत्तरी बिहार पूरा को मानिएगा विदेह। ओके, विदेह वर्तमान में जनकपुर आपको नेपाल में दिखेगा, लेकिन ये पूरा उत्तरी बिहार को मानना है आपको। एक चीज़ और समझिएगा, जो नदियाँ होती हैं वो नीचे के भागों में ज़्यादा चौड़ी होती हैं, तो इसको पार करना कठिन होता है। ऊपर के नेपाल के तराई इलाकों में जाएंगे या बिहार के तराई इलाकों, वहाँ नदियाँ कम चौड़ी होती तो वहाँ पर नदी पार करना आसान होता है। इसलिए नेपाल के तराई इलाकों या तराई इलाकों से पहले लोग आवागमन करते थे, उनका रास्ता वही होता था क्योंकि वो आसानी से पार किया जा सकता था, पैदल चल के भी नदी पार हो सकती थी। जबकि नीचे अगर आप आएंगे पाटलिपुत्र के पास आ जाएंगे तो वहाँ पर नदी को आप चलकर पार नहीं कर सकते हैं, वहाँ पर कठिनाई होगी। तो मुख्य रास्ता इनका ऊपर ऊपर था, बाद में ही नीचे की तरफ में आएंगे, आएंगे लेकिन ज़रूर। ओके।
इन प्रदेशों में सबसे पुराना लौहास्त्र पाए गए। ईसा पूर्व सातवीं सदी के उत्तर वैदिक ग्रंथों में इसे धातु को श्याम या कृष्ण अयस कहा जा गया है। चूंकि हल्का सा काला होता है लोहा तो कृष्ण अयस। ओके, यद्यपि लोहे के कृषि औजार कम पाए गए तथापि इसमें संदेह नहीं है कि उत्तर वैदिक काल के लोगों की मुख्य जीविका खेती हो चली थी। वैदिक लोगों की मुख्य पेशा क्या? तो पशुओं को पालना, पशुपालन। और उत्तर वैदिक का मुख्य पेशा क्या? तो खेती। अब खेती के डेवलपमेंट से क्या होगा? व्यापार होगा। खेती के डेवलपमेंट से और एक चीज़ होगा, इंसान के पास क्या होगा? अच्छा खासा समय होता है, क्योंकि खेती का एक सीजन होता है, उसको लगा दिया, बो दिया तो अब आराम से वो घर में बैठ सकता है। घर में बैठने से क्या होगा? सोचेगा, दर्शन का डेवलपमेंट होगा, ज्ञान विज्ञान की बातें करेगा, राजनीति की बातें करेगा, धर्म की बातें करेगा। पेट जब भरा होता है तभी इस तरह के विचार आते हैं। पशुओं को चराने के लिए पूरे दिन को उनकी व्यस्तता होती है, जबकि कृषि के लिए एक सीजन होता है। दोनों में डिफरेंस होते हैं। अब इसको ध्यान में रखिएगा, जोड़ कर चीज़ों को देखिएगा। अगला क्या है? जीविका खेती हो चली। वैदिक ग्रंथों में छः, आठ और बारह, चौबीस तक बैल हल में जोते हैं। चौबीस बैल एक साथ हल में जोते जाते थे। पूरा देश खाली था, जितना जोत लो सब अपना ही है, जितना जंगल काट के जोत लो सब अपना है। तो सोचिए अगर उस समय में कितने सारे खेत रहे होंगे, तो इसलिए चौबीस बैल को एक हल में जोड़ कर उसको जोता जाता था। इमेजिन कीजिए कितना बड़ा होगा। इसमें कुछ अ, अ, अत्युक्ति हो सकती है, अब ठीक है इतना सारा नहीं हो सकता, लेकिन ठीक है बारह बैल तक तो चल ही सकता है। जुताई लकड़ी के फाल वाले हल से होती थी, जिससे ऊपरी गंगा के मैदानों की हल्की मिट्टी में संभवतः काम लिया जाता। देखिए गंगा का मैदान उत्तर प्रदेश, बिहार, इनमें लकड़ी के हाल से भी आप जोत सकते हैं। आज के दौर में थोड़ा सा कठिन हो सकता है, लेकिन उस समय में मिट्टी जो थी वो नई नई थी, उसकी जुताई हो सकती थी। ओके, यज्ञों में पशु बलि के प्रचलन के कारण बैल पर्याप्त संख्या में उपलब्ध नहीं रहे होंगे। यज्ञों में पशु बलि का प्रचलन खूब सारा था और बहुत सारे हिंदू धर्म में तो आज ही पूजा पाठ में बहुत सारी जगहों पर बलि दी जाते थे। इसको लेकर ऑफेंड नहीं होना है, बलि की प्रथा कोई आज की नहीं है, पुराने समय से चली आ रही है। इसलिए खेती आरंभिक अवस्था में थी, किंतु इनके व्यापक प्रचलन में संदेह नहीं है। शतपथ ब्राह्मण ये ग्रंथ है, शतपथ ब्राह्मण में हल संबंधी अनुष्ठान का लंबा वर्णन है। हल के लिए अनुष्ठान का भी वर्णन किया गया है, शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ में वर्णन किया गया है। अगला देखिए क्या है कि कहा गया है कि सीता के पिता विदेह राजा के जनक हल चलाया था। अब इससे क्या प्राप्त होता है? इससे ये पता चलता है कि जो राजा होते थे वो भी कृषि का काम करते थे, तभी तो हल चलाने गए थे खेत में, नहीं तो हल चलाने क्यों जाएंगे वो। उन दिनों राजा और राजकुमार भी शारीरिक श्रम करने में हिचकिचाते नहीं थे। कृष्ण का भाई बलराम भी हलधर कहलाता है, क्योंकि हल उनका हथियार था। उत्तर वैदिक काल में हल चलाना उच्च वर्णों के लिए वर्जित हो गया।
बाद के समय में जो हल चलाना था ये शूद्रों का काम हो गया। ब्राह्मणों ने हल चलाना छोड़ दिया, बोला कि ये हमारे लिए वर्जित है। अब यहीं से थोड़ा थोड़ा रूढ़िवादिता बढ़ जा जाएगा समाज में और समाज में थोड़ी सी विकृति आती जाएगी। वैदिक काल के लोग जौ तो उपजाते ही रहे हैं। इस काल में चावल और गेहूं उनके मुख्य फसल हो गए। बाद में चलकर गेहूं पंजाब, पश्चिम उत्तर प्रदेश में मुख्य खाद्य हो गया। वैदिक लोगों का चावल से परिचय सबसे पहले दुआब में हुआ। वैदिक ग्रंथों में इनका नाम ब्रीही है। चावल का अवशेष जो हस्तिनापुर में मिला है, कहाँ पर मिला है? हस्तिनापुर में, जो हस्तिनापुर मेरठ में है, वो ईसा पूर्व आठवीं सदी का है। इसी समय के आसपास एटा जिले में स्थित अतरंजी खेरा में भी चावल मिला है। कहाँ पर? अतरंजी खेरा। अब इसके बारे में यूपी में, बिहार में, यूपीएससी में सभी जगहों पर अतरंजी खेरा पूछा जा चुका है और ये एनसीईआरटी का फैक्ट है। वैदिक अनुष्ठानों में चावल के प्रयोग का प्रधान है। वैसे तो वैदिक अनुष्ठान पूजा पाठ में सबसे ज़्यादा जौ का उपयोग किया जाता है। क्यों? क्योंकि मनुष्य ने सबसे पहले जो उपजाया वो था जौ, ठीक है। लेकिन चावल का भी मिलेगा आपको, गेहूं का बहुत कम मिलेगा, क्यों? गेहूं बाद की फसल है, ठीक है, पर गेहूं का प्रयोग कदाचित ही है। उत्तर वैदिक काल में लोग कई प्रकार के तिलहन भी पैदा करते थे। आपको पता चल रहा है पूजा पाठ में जो चीज़ देखते हैं अगर उनको ढंग से ऑब्जर्व करेंगे तो आपको काफ़ी कुछ दिखेगा आपको, जो उसी समय से चला रहा है, आज से नहीं है। उत्तर वैदिक काल में भी बहुत प्रकार की कलाओं और शिल्पों का उदय हुआ। हमें लोहारों और धातु कर्म के बारे में जानकारी मिलती है। अवश्य वे लोग एक हज़ार ईसा पूर्व के आसपास कुछ न कुछ लोहे का काम तो कर ही रहे होंगे। लोहा होगा तभी तो लोहार होगा, और लोहार होगा तभी तो लोहा होगा। <laughs> दोनों में आप पता लगा लीजिए कौन सा पहले आया होगा। तो पहले लोहा का जन्म हुआ होगा, क्योंकि धातु का काम करने वाले तो उससे पहले भी थे। तांबा का काम भी तो करते थे। अब तांबा के काम करने वाले को क्या बोलते हैं? तांबार थोड़े ना बोलते हैं, वो भी तो क्या कहलाते हैं, वो भी तो यही कहलाते हैं। इसको ध्यान में रखिएगा। तांबे से उनका परिचय वैदिक काल के आरंभ से ही था। आपको भी पता होगा हड़प्पा पीरियड में भी तांबा था और ताम्रपाषाण भी उसको कहा जाता है। देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, पंद्रह सौ ईसा पूर्व पहले के तांबे बहुत सारे औजार जखीरे पश्चिमी उत्तर प्रदेश बिहार में मिले हैं। उनसे प्रकट होता है कि वैदिकेतर समाज में भी ताम्रशिल्पी थे। वैदिक लोग संभवतः राजस्थान के खेतरी के तांबे खानों का उपयोग करते थे। जो भी हो, वैदिक काल के लोगों ने जिन धातु का प्रयोग किया उनमें तांबा पहला रहा होगा। उसके बाद से लोहा वगैरह भी रहा था। तांबे की वस्तुएं चित्रित धूसर मृदभांड स्थलों में पाई गई हैं। इन वस्तुओं का उपयोग मुख्यतः लड़ाई व शिकार तथा आभूषण के रूप में भी किया जाता था। बुनाई केवल स्त्रियां करती थी, किंतु यह काम बड़े पैमाने पर होता था। चमड़े, मिट्टी और लकड़ी के शिल्पों में भारी प्रगति हुई। चमड़े का शिल्प, शिल्प का मतलब होता है कला, मिट्टी का और लकड़ी का। उत्तर वैदिक काल के लोग चार प्रकार के मृदभांड से परिचित थे। काला व लाल मृदभांड, नोट डाउन कीजिएगा, ये पीटी में पूछेगा। काले पॉलिशदार मृदभांड यानी कि ब्लैक पॉलिश्ड वेयर, चित्रित धूसर मृदभांड पेंटेड ग्रे वेयर, उसके बाद से लाल मृदभांड। इनमें अंतिम प्रकार के मृदभांड उनके बीच में सबसे अधिक प्रचलित था। लाल मृदभांड का मतलब होता है लाल मिट्टी का बर्तन, जो आज भी आपको दिखता है, अधिक पकाने पर लाल हो जाता है और ये सबसे ज़्यादा प्रचलित था।
सत्ताईस मिनट का वीडियो हो गया, इसलिए यहीं तक रखते हैं इसको। इसके आगे के इसके अगले वीडियो में कर, क्योंकि चैप्टर काफ़ी बड़ा है तो इसलिए पूरा इसको नहीं करेंगे, काफ़ी बड़ा बड़ा वीडियो हो जाता है, आप लोग देख भी नहीं पाते हैं, तो इसलिए ध्यानपूर्वक याद रखिएगा, यहीं तक इसको किया है। इसके बाद का जो पैरा है उसको कम से कम ख़त्म कर देता हूँ कि ये सारे मेधवान जो है पश्चिमी उत्तर प्रदेश में पाया गया है। तो यहाँ तक कर लिया है हमने, आगे के इसके भाग को अगले वीडियो में पढ़ेंगे, इसको ध्यानपूर्वक पढ़िएगा। जितना मैंने पढ़ाया है उसमें जो फैक्ट है उसको नोट डाउन कर सकते हैं आप। थैंक यू सो मच आप सभी का वीडियो देखने के लिए।